हम तो चार पूरी खाके ही आये हैं बस और भाईया बिर्जेश भाई ऐसे जुटे थे ना वो क्या नाम है खीर को एसे पी रहे थे ना कभी जैसे देखे ही नहीं हमने तो भाई सिब दो ही दो बार किया अज के एक न्यू व्लोग में आप सबका स्वागत है सो गाइस आज है आठ मार्च और आप सबको पता है कि आज है महासीव रात्री और आप सबको यह भी पता होगा कि आज के दिन वानसीव का और आता पारवती के साथ जिवा हुआ था इसी उपलप्च में हम सब जो हते हैं भक्त इसी दिन को घर पर जाप करते हैं और बहुत ही धूम धाम से भंडारा का योजन करते हैं तो वैसा ही हमारे सर जी ने अपने घर पर किया है और हम सबका आज निमंत्रन है तो हम जाएंगे साम को ने सर के घर क्योंकि हमारे सर जी ने निमंत्रन दिया है हम सबको तो ब लोग गाइस बहुत ही हटके रहेगा और बहुत मस्त रहेगा फाइनली गाइस हम भंडारे में आ चुके हैं और देख सकते हो कितनी जदा भीड़ है और सभी भक्तियां पर परसाथ गिरहन कर रहे हैं महाशिवरात्मी के उपलप्च में हम आये हुए हैं साम को भंडारा खाने और यहां देख सकते हो तभी भाई गाउं के खारे हैं आये में परसाथ ग्रहन कर रहे हैं और यह देख सकते हो विद्यस भाई कितन भाई इनका नाम तो नहीं जानते फिर भी इनको चीनते हैं बन ज गाईस इधर देख सकते हो कि सर भाई किस परकात परसाथ ग्रहन कर रहे हैं जैसे बहुत सुबा से बहुत ज्यादा भूखे हों और देख सकते हो और विर्जस भाई को भी देख सकते हो कि इतने बहुत तेजी से परसाथ ग्रहन कर रहे हैं और यह देख सकते हो दीपक है और हमारे साथ पढ़ते थे पहले dużo grit इसामने वाले देख सकते हो सामने स्कूल है महीं फे पढ़ते थे अंध्यरा है इस तैमें नहीं दिखाए देगा तो यह पढ़ते थे बहुत ज्यादा मचा आता थह अर लाइट वाइट लगी हुई देख सकते न है बंडारे का आयोजन किया गया है तो गाइस इधर देख सकते हो परसाद बित्रणा हो रहा है और देख सकते हो क्या क्या है परसाद में तो इधर देख सकते हो गाइस है खीर और उधर चलते हैं दिखाते हैं आपको इधर सब्जी है और पूड़ी है और सभी भक्त यहां पे म अब हम जा रहे हैं घर को इदर से लिए हमारी टीम जा रहे हैं गर को तो आज जैसे की शिकør रात्री के पर्व पर हमारे सर्क के यहां प्रोग्राम जा रहे हैं तो बने रहेना अगते ब्लोग में सब्सक्राइब करें जा रहे हैं घर के लिए रवाना हो चुके हैं और देख सकते हैं गाड़ी पर तीन लोग हैं हम यह हमारे भाईया जी हैं और एक छोटा देख सकते हो फोटू बैठा गुआ है पीछे उनका नाम बता दे क्या नाम है आपका पर देख सकते हो उनके गाड़ी पर विर्जेज भाई है और और निखिल है और किसान है तो वाला किसन मत पाद लेना फिल्मों वाला भोछपुरी फिल्म मौला आई अभी हम निकलने घर को तो गई एक बात और रहे कल भी एक भंडारा है कल भी जाएंगे खाने यहां पर नहीं है गाउं में और देख सकते हैं भक्तों की कि कितनी ज़्यादा क्तार प्ने का नाम ही नहीं ले रही है कितने ज़्यादा भक्त आ रहे हैं पर लग रहा था ना पंदरा बीस पूड़ी खाकर आए हैं तु समझा है ने तु समझा नहीं हम तो चार पूड़ी खाके ही आए हैं और भाई बिर्जेद भाई ऐसे जुटे थे ना वो क्या नाम है फीर को ऐसे पी रहे थे ना कभी जैसे देखे ही नहीं हमने तो धाई सिब दो ही दो बार पिया तो दोना पिया था बस दो निकी विर्जेद भाई पांच दोनिकी पी गए और यह सब देखो कितने चोटे-चोटे हैं वह यह दद्दद की मार दिये वह देख सकते हैं इसका गार कजब बिजजती है कि मोटे हो गए है सब खाखा के भगवान का परसाथ खाखा के कि मोटे हो तो इसे इसे निखिल के दो एक सकते हो थोड़ा अनिवार में आ जाए ना तू समझा कि नए तू समझा नहीं कितना चाहता मोटा हो चुका है दस दोन की खीर पीएगे भाई साफ तो क्या होया समस्क्राइब देख सकते हो दूबले पतले हैं यह भईया खाने में ध्यान नहीं देते अपने सेहत पर हमारे जैसे हैं अच्छा है तो खाएंगे नहीं तो जैराम जी की वीडियो में कमेंट कर देना आज का व्लोग कैसा है मिलते हैं नेस्ट व्लोग में नए अंदाज में तब तक के लिए बाई बाई टाटा तुम सब भी कर दोबे चूतियों